Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो गाइस कल हमने triangle of vector addition and parallelogram law of vector addition पढ़ लिया था थ्योरेटिकली, है ना। आज मैंने आपको कहा था कि इसका जो डेरिवेशन होता है इसको अपन प्रूफ करेंगे कि किस तरीके से ये डिराइव होता है resultant of the two vectors, ठीक है ना। तो आइए आज की क्लास में हम resultant of the two vector करने जा रहे हैं। तो resultant of the two vector करने के लिए आपके पास दो वेक्टर सपोज कर लीजिए। ये आपके पास पहला वेक्टर है vector A, this is first vector, vector A. अब वेक्टर ए का जो होगा मैग्नीट्यूड कितना होगा, मॉड ऑफ ए होगा, होगा कि नहीं होगा। इसे आप मॉड वेक्टर ए भी लिख सकते हैं या आप डायरेक्टली आप इसे ए भी लिख सकते हैं। और जो दूसरा वेक्टर है आपके पास में वेक्टर बी, ट्रायंगल लॉ से मैंने बताया था कि इसको डायरेक्टली यहाँ पर पोजिशनेट कर लीजिए, इसको शिफ्ट करके यहाँ ले लेंगे। तो इसको ओ पॉइंट मान लो, इसको ए पॉइंट मान लो, okay, and this is point B, यहाँ से बी है, सो ये बन गया वेक्टर ए बी। तो मतलब आप कह सकते हो कि ओ ए वेक्टर जो है this is equals to O A vector का जो मैग्नीट्यूड है उसको ए नाम दे दिया है, okay, and A B vector का जो मैग्नीट्यूड है उसका नाम आपने बी दे दिया है। ए बी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है उसका नाम आपने क्या दे दिया है, बी दे दिया है। Clear, this is mod of B. ये जो एंगल बनेगा ए की बी की डायरेक्शन में, तो ए को फॉरवर्ड अगर आप मूव करोगे तो ये एंगल बन जाएगा थीटा। क्या एंगल बन जाएगा, थीटा। ये वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल है, इसके बीच का एंगल है वेक्टर ए और ओके। इनिशियली अगर आप वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल देखो तो ये वेक्टर ए था और ये वेक्टर बी था, बोलिए सुनो, इनके बीच का एंगल क्या था, थीटा ये था। अब अगर आप वेक्टर बी को शिफ्ट करके यहाँ पर ले गए हो तो ये इसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल अंदर नहीं बनेगा, बाहर बनेगा। कहाँ बनेगा, बाहर। तो ये वेक्टर ए था और ये क्या था, वेक्टर बी था, इनके बीच का एंगल है थीटा बन गया। क्लियर है। चलिए अब आइए इसको हम आगे सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे ये सॉल्व होगा। ठीक है, अब हमने इसको इससे ज्वाइन कर दिया। ये ज्वाइन करने के बाद हमें इसका मैग्नीट्यूड निकालना है एंड इसका मैग्नीट्यूड कितना है, आर। कितना मैग्नीट्यूड है, आर। वेक्टर आर है ये, देखा जाए तो कंप्लीटली वेक्टर आर है, इसका मैग्नीट्यूड आर है, ठीक है ना। देखिए कैसे करेंगे, ये वेक्टर बी है, ये एंगल थीटा है। यदि आप यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, क्या ड्रॉ कर दो बेटा, परपेंडिकुलर, ठीक है ना। इस पॉइंट का आपने क्या नाम ले लिया है, ओ बी है ये। तो अगर आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया एम तक तो ये एंगल थीटा है। तो यदि आप इसको एक्स ले लो और इसको वाई ले लो, क्या ले लो, एक्स और वाई, तो देखिए क्या बन जाएगा, cos theta is equal to base upon hypotenuse. तो बेस कितना है एक्स और हाइपोटेनस कितना है बी, हाइपोटेनस कितना है बी, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया b cos theta, x equal to कितना हो गया बी कॉस थीटा। सिमिलरली अगर आप साइन थीटा की बात करो तो sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, तो परपेंडिकुलर वाई है और हाइपोटेनस कितना है बी, तो ये कितना बन जाएगा y is equal to b sine theta. Clear हुआ। तो कुल मिलाकर के ये जो लेंथ है y इज इक्वल टू ये बन गई b साइन थीटा।
और ये जो लेंथ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये क्या बन गई? बी कॉस थीटा कितनी बन गई? बी कॉस थीटा इसको मैंने एक्स माना है and x is equals to b cos theta clear है? अब आप देखिए कंप्लीटली ट्रायंगल आपके पास बन चुका है। यहाँ से यहाँ तक एक राइट ट्रायंगल है ओके यहाँ से यहाँ तक एक कंप्लीटली आपके सामने राइट ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा है। पूरा राइट ट्रायंगल आपके सामने आपको दिखाई दे रहा है ओके ये देखिए राइट ट्रायंगल यहाँ से लेकर के यहाँ तक के आपके पास पूरा एक राइट ट्रायंगल है। है कि नहीं है? ओके इसको मैं अलग से बना देता हूँ। ये देखिए एक आपके पास में राइट ट्रायंगल बन गया है। अब इस राइट ट्रायंगल की जो ये वाली साइड है जिसको आप बेस बोलते हो, ये सुनो, ये कितनी है देखिए यहाँ से यहाँ तक तो ए था तो a plus b cos theta ये सुनो, और ये कितना है बी साइन थीटा और ये कितना है आर है, ये कितना है आर। तो मैं अब यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकता हूँ। पाइथागोरस थ्योरम से हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का square a plus b cos theta का square plus b sine theta का होल स्क्वायर। क्लियर है? हाँ। सो अब इसको ओपन करता हूं मैं। So r square equal to इसको होल स्क्वायर को ओपन करिए तो कितना हो जाएगा a square plus b square cos square theta plus two a b cos theta plus b square sine square theta. बोलो सही है बिल्कुल। So r square equal to a square बाहर करिए, यहाँ पे बी स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो क्या बन जाएगा cos square theta plus sine square theta, और ये हो जाएगा two a b cos theta. Solve किया इसको हम लोगों ने। So r square equal to a square plus b square, because cos square theta plus sine square theta कितना हो गया one plus two a b cos theta. Clear है? अब आपका डेरिवेशन आ चुका है। सो आर रिजल्टेंट का magnitude equals to a square plus b square plus two a b cos theta. याद रखिएगा यहाँ पे ए क्या है, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड, बी क्या है, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड, एंड कॉस थीटा क्या है, दोनों वेक्टर के बीच का एंगल। क्लियर है ना? तो ये हो गया आपके पास में दोनों वेक्टर का सम, दोनों वेक्टर का सम। ओके, बन जाएगा ना? <coughs> यस, रिजल्टेंट आ गया है। अब हम ये जो डायरेक्शन है ये डायरेक्शन निकालते हैं। इस एंगल को क्या मान लेते हैं, बीटा। तो ये क्या रिजल्टेंट वेक्टर की डायरेक्शन वेक्टर ए के साथ, वेक्टर ए के साथ, क्योंकि इस तरफ क्या था, वेक्टर ए था ना ये, तो ये एंगल बीटा निकलेगा। तो हमको डायरेक्शन चाहिए रिजल्टेंट वेक्टर की, तो मैं क्या लगाता हूं, मैं लगाता हूं टेन बीटा। क्या लगाता हूं, टेन बीटा। तो tan beta is equal to perpendicular कितना है, b sine theta upon base कितना है, a plus b cos theta. तो ये फॉर्मूला आ गया आपका एंगल का। यहां से आप बीटा निकाल सकते हो ना, तो बीटा आपका क्या बनेगा, एंगल बनेगा। क्या बनेगा, एंगल। तो यही दो फॉर्मूले हमारे थे, देखिए tan beta equal to b sine theta upon a plus b cos theta, हो गया ना।
क्लियर है? हाँ तो ये हमारे रिजल्टेंट आ चुका है फ़र्स्ट केस में। फ़र्स्ट केस में हमने क्या निकाला? रिजल्टेंट। एंड सेकेंड केस में मैंने क्या निकाल लिया? डायरेक्शन, है ना? Direction of the resultant with the vector A. Clear है ना? अब यहीं पर मैं डील कर लेता हूँ वेक्टर ए माइनस बी। क्यों दूर देर में बाद में पढ़ा जाए। अब मैं यहाँ पर आपको वेक्टर ए माइनस बी बता देता हूँ, है ना?
Yes.
तो अब हम क्या सीखने वाले हैं? Subtraction of two vector, vector A minus vector B. ये देखिए vector A minus vector B क्या होता है। Vector A minus vector B का मतलब होता है A plus negative of vector B, A plus negative of vector B. अभी आपने क्या देखा था? ये था ए वेक्टर, ये क्या था बच्चों? ए वेक्टर, और ये क्या था? बी वेक्टर, ये क्या था? बी वेक्टर। तो दिस इज ए वेक्टर, ये अपना ए वेक्टर था और ये बेटा बी वेक्टर था। अगर आप बी वेक्टर को रेसिप्रोकल करके उल्टा कर दे तो आपको बताया था मैंने कि यदि आप वेक्टर बी को उल्टा कर देते हो तो क्या बन जाएगा ये?
Minus B.
Minus B vector. बोलिए यस और नो, बनेगा कि नहीं बनेगा, है ना? तो ये ए वेक्टर था, ये बी वेक्टर था, इसको यदि निकालोगे तो ये माइनस बी वेक्टर। अब जो इसका रिजल्ट निकलेगा इसको ज्वाइन कर दो, इसको आपने क्या कर दिया? ज्वाइन कर दिया। तो ये ऐसा हो गया, ये ऐसा हो गया, तो इसको क्लोजिंग सेट किया, ऐसी होगी। तो ये क्या हो गया? एडिशन हो गया। क्या हो गया ये? एडिशन। किसका किसका? ए का और माइनस बी का। ए का और हुआ कि नहीं हुआ? And this will be A minus B, A minus हुआ कि नहीं हुआ? तो मतलब ये बी था तो यहां ऊपर की ओर जा रहा था क्या? ये ऊपर की ओर जा रहा था A plus B, A plus B, और नीचे की ओर जा रहा था क्या है? ए माइनस बी। तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर आप एक पैरेललोग्राम बनाओ जिसकी साइड ए है और ये वाली साइड क्या है? बी है। क्लियर? तो ये जो डायगोनल होता है ये इनके बीच में से जाता है, ये होता है क्या? ए प्लस बी। और जो नीचे वाला डायगोनल बी को पीछे शिफ्ट कर लो, तो बी को पीछे शिफ्ट करोगे, पलट दोगे तो क्या बन जाएगा? माइनस बी बन जाएगा, माइनस बी।
Yes sir.
तो ये जो डायगोनल निकलेगा वो क्या होगा? ए माइनस बी। क्या होगा?
A minus
ए माइनस बी। तो याद रखिएगा ए माइनस बी एक्चुअली होता है A plus minus B, A plus minus B.
minus
बहुत मैंने काम की बातें बताई यहाँ पर। अब एक चीज देखो बेटा, यहाँ इनके बीच का एंगल कितना दिख रहा था? थीटा। तो ये वाला एंगल कितना होगा? 180 माइनस थीटा होगा कि नहीं होगा? होगा कि नहीं होगा? ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना होगा? 180 माइनस थीटा। मतलब ए और बी के बीच का जो एंगल होता है वो कितना होता है? 180 माइनस थीटा।
theta
अब आइए यहाँ पे पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए हम ए माइनस बी का रिजल्टेंट निकालते हैं। तो resultant of A minus B के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? R equal to under root of A square plus B square plus two A B cos of 180 minus theta. अब बच्चों कॉस 180 माइनस थीटा मैंने पढ़ा रखा है, कौन सा क्वाड्रेंट? सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है? नेगेटिव होता है। तो आंसर क्या है? माइनस कॉस थीटा। कितना होता है?
minus
फाइनली आपका आंसर आएगा R equal to under root A square plus B square, two A B बाहर माइनस आ जाएगा, minus two A B cos of theta. समझ में आ गया ना? तो दो रिजल्टेंट मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाए हैं, एक वेक्टर ए प्लस बी का और दूसरा वेक्टर ए माइनस बी का। क्लियर हो गया ना? तो वेक्टर ए प्लस बी का रिजल्टेंट क्या होता है? वेक्टर ए प्लस बी इसी को तो आर बोलते हैं। तो ए प्लस बी का रिजल्टेंट कितना होता है? ए प्लस बी का रिजल्टेंट होता है under root of A square plus B square plus two A B cos of theta. Clear है? और ए माइनस बी का रिजल्टेंट क्या सिखा दिया मैंने आपको? ए माइनस बी का रिजल्टेंट मैंने आपको सिखा दिया A square plus B square minus two A B cos of theta. Clear है? तो दोनों बातें मैंने आपको पढ़ा दी हैं, ए प्लस बी भी पढ़ा दी है, ए माइनस बी भी मैंने आपको पढ़ा दी है। ए माइनस बी यहाँ शीट में नहीं दिया बट मैंने आपको क्लियर कर दी, ठीक है। <coughs> ओके, अगला टॉपिक है resolution of vector into rectangular component. मतलब अब हम यहाँ वेक्टर को तोड़ने जा रहे हैं, समझ गए ना? तोड़ने जा रहे हैं। रेक्टेंगुलर कंपोनेंट मतलब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग कंपोनेंट, ठीक ना? एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग कंपोनेंट हम वेक्टर को यहाँ पर रेजोल्यूट करेंगे, वेक्टर को हम यहाँ पर ब्रेक करेंगे। तो आइए देखते हैं वेक्टर को हम ब्रेक कैसे करते हैं। चलिए वेक्टर का रेजोल्यूशन मैं आपको सिखाता हूँ। देखिए ये मान लीजिए आपके पास में कोई वेक्टर है, कंप्लीटली वेक्टर है, वेक्टर ए। क्या है वेक्टर ए? इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा? मॉड ए। ये कंप्लीटली यहाँ शुरू हो रहा है, इसका मॉड ए होगा। अब ये देखिए कि यदि मैं इस वेक्टर को अगर ब्रेक करना चाहूँ, इसके एक ये एक्स एक्सिस है और एक ये क्या है बेटा, वाई एक्सिस है, ठीक है ना। तो यदि मैंने इसका एक कंपोनेंट ब्रेक कर दिया एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में, तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में इसका कंपोनेंट की जो लेंथ होगी, सपोज मैं मान लिया ए एक्स, कितना मान लिया मैंने ए एक्स, तो यहाँ तक जो इसकी लेंथ है this is equal to A X. क्या है ये? ए एक्स। और वाई डायरेक्शन में जो वेक्टर ए की जो लेंथ ब्रेक हो रही है, मैंने इसको मान लिया कितना, ए वाई। कितना मान लिया? ए वाई। तो मैं क्या लिख सकता हूं, देखो इसका जो वेक्टर जनरेट होगा बेटा, यहां से लेकर यहां तक का जो वेक्टर जनरेट होगा, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर क्या होता है, आई कैप होता है कि नहीं होता? कल पढ़ाया था। एक्स एक्सिस की डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर क्या होता है, आई कैप। तो यहां से लेकर के यहां तक का जो वेक्टर जनरेट होगा this will be A X I cap, होगा कि नहीं होगा? और वाई एक्सिस की डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर क्या होता है, जे कैप। तो ये लेंथ कितनी है, ए वाई, कितनी है? तो यहाँ का जो वेक्टर जनरेट होगा वो हो जाएगा कितना, A Y J cap, A Y J cap. तो मैं क्या लिख सकता हूँ ट्रायंगल लॉ से? ट्रायंगल लॉ से लिख सकता हूँ कि कोई कंप्लीट वेक्टर लगातार दो ट्रायंगल की साइड का क्या होता है, सम होता है। So I can write it, it is equal to A X I cap plus A Y J cap. बोलो क्लियर कि not clear? ऐसा लिखा जा सकता है। अब सपोज बेटा ये एंगल जो आपके पास में, ये एंगल थीटा है, ये एंगल जो आपके पास में, ये एंगल थीटा है। कौन सा एंगल? ये वाला। इस एंगल का नाम मैंने क्या दे दिया? थीटा। ठीक है ना? तो अब देखो कैसे होगा बेटा, अब अपने लगाते हैं कॉस थीटा। तो cos theta is equal to base upon hypotenuse. तो बेटा ये बेस कितना बोलो? ए एक्स, और हाइपोटेनस मतलब कंप्लीट वेक्टर की लेंथ कितनी है? ए है, yes no? So A x equal to कितना आ गया? A cos theta. A cos theta मतलब कहने का मतलब जो थीटा की डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होता है वो गिवन का कितना होता है? कॉस होता है। गिवन का कितना होता है? कॉस। तो गिवन वेक्टर क्या था? गिवन मैग्नीट्यूड क्या था? ए, और ये हो गया कितना? कॉस थीटा। तो ए एक्स इक्वल टू कितना हो गया? ए कॉस थीटा। ठीक है, अब चलो साइन लगा दो। तो sine theta is equal to perpendicular कितना है बेटा? ए वाई। परपेंडिकुलर कंपोनेंट कितना है? ए वाई, और अपॉन हाइपोटेनस, हाइपोटेनस कितना बोलो? ए, कितना है? ए। तो यहाँ से ए वाई की वैल्यू कितनी हो गई? ए साइन थीटा। आ गया समझ में? तो दोनों कंपोनेंट आ चुके हैं, एक ए कॉस थीटा और एक ए साइन थीटा। अब दोनों की वैल्यू उठा करके आप यहाँ पे पुट कर दीजिए वेक्टर ए में। तो vector A is equals to, बेटा ए एक्स का मतलब क्या है बोलो? A cos theta I cap plus A sine theta J cap. समझ में आया? यहाँ पर ए कॉस थीटा और ए साइन थीटा कहलाते हैं रेक्टेंगुलर कंपोनेंट। क्या कहलाते हैं? रेक्टेंगुलर कंपोनेंट। मतलब कोई वेक्टर आपके पास ए था तो इसका कुछ हिस्सा इसकी थीटा की डायरेक्शन में गिरा होगा, टूटा होगा, दैट हिस्सा, उसका हिस्सा कितना होता है? ए कॉस थीटा। और थीटा के परपेंडिकुलर कुछ हिस्सा टूटता है वो कितना होता है? ए साइन थीटा। आई बात समझ में ना? तो यस, ये देखिए, तो अगर कोई वेक्टर आपके पास ए है और अगर वो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल सबटेंड कर रहा है? थीटा। कितना सबटेंड कर रहा है? थीटा। ये वेक्टर ए है और ये एक्स एक्सिस के साथ थीटा वेक्टर सबटेंड कर रहा है, तो इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकलेगा ए एक्स कितना होगा? ए कॉस थीटा। और इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट निकलेगा ए वाई, क्या निकलेगा? ए वाई। कितना होगा बेटा? ए साइन थीटा। समझ में आ गया? तो horizontal component A cos theta और vertical component A sine theta. Clear है ना? <coughs> दोनों कंपोनेंट को आप स्क्वायर करके ऐड कर दो, तो ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर, ए वाई का स्क्वायर। तो भाई ए एक्स कितना है? ए कॉस थीटा, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा? A square cos square theta. A Y कितना है? ए साइन थीटा, तो इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा? A square sine square theta. A square common ले लीजिए, ठीक है ना, ब्रैकेट में क्या बच गया? Cos square theta plus sine square theta. तो ये हो गया कितना? A x square plus A Y का square. Clear? So A is equal to under root of A x square plus A Y का स्क्वायर। मतलब जो कंप्लीटली ए होगा वो क्या होगा? ए एक्स और ए वाई का स्क्वायर रूट होगा सम का, मतलब हाइपोटेनस है ना बेटा ये, और ये क्या बन गया? ये बेस बन गया और ये परपेंडिकुलर बन गया, तो हाइपोटेनस के लिए थ्योरम लग गई। क्लियर है? अब नाउ रेक्टेंगुलर कंपोनेंट के बीच का एंगल निकालना है, दोनों के बीच का एंगल है ना, मतलब direction of A, direction of A. तो टेन थीटा निकालते हैं, तो tan theta is equal to perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर कितना है? ए वाई, बेस कितना है? ए एक्स। आई बात समझ में?
क्लियर है ना? यस। तो ये आपका हो गया डायरेक्शन। अब बात करते हैं direction cosines of a vector, है ना। किसी वेक्टर की डायरेक्शन कोसाइन क्या होती हैं, डायरेक्शन कोसाइंस क्या हुआ करती हैं। डायरेक्शन कोसाइंस का मतलब समझिए, ये थोड़ा सा कंसेप्ट, अ, अ, इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर ट्वेल्थ क्लास के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। अब डायरेक्शन कोसाइन का मतलब समझो, जैसे ही आपके पास बेटा वेक्टर है, है ना, ये वेक्टर एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है अल्फा, क्या बना रहा है? अल्फा, वाई एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है बीटा, और ऐसे ही जेड एक्सिस बाहर की ओर गया उसके साथ एंगल बना रहा है गामा। कितना एंगल बना रहा है? गामा, ठीक है ना। इसका नाम है वेक्टर ए, इसका नाम है वेक्टर ए। इसका कंपोनेंट कितना गिरेगा? ए एक्स। कितना गिरेगा? ए एक्स। तो देखो डायरेक्शन कोसाइन मतलब cosine of alpha, cosine, cos of alpha, cos of alpha equal to base upon hypotenuse. तो बेस कितना आएगा बेटा बोलो? ए एक्स, और हाइपोटेनस कितना आएगा? ए। कितना आएगा? ए। समझ में आ गया ना? तो ये हो गया इसकी डायरेक्शन कोसाइन कॉस अल्फा। अब देखो दूसरा निकालो, दूसरा एंगल क्या है? बीटा है, तो बीटा का कॉस निकालोगे तो cos beta is equal to A X की जगह क्या आएगा बोलो? ए वाई, और ए की जगह ए ही आएगा, और cos gamma equal to A Z upon कितना? ए। क्लियर है? तो ये कहलाता है direction cosine. If any vector A subtended an angle alpha beta gamma on the x axis, y axis and z axis respectively, है ना, its component along axis are ax, ay and az, then cos alpha equal to ax upon a, cos beta equal to ay upon a and cos z equal to gamma equal to az upon a। समझ में आया? ये cos alpha, cos beta, cos gamma यहाँ पर कहलाती हैं क्या? डायरेक्शन कोसाइंस। क्लियर हुआ? अब तीनों को ऐड करके, ऐड, ऐड करके जोड़ दो जरा, तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, यहाँ मैं निकाल देता हूँ cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, कितना हो जाएगा बेटा देखो a x square upon a, ये सुनो, plus a y square upon a का square plus a z square upon a का स्क्वायर, तो नीचे तो ये सब आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा? ए का स्क्वायर, क्या आ जाएगा? ए का स्क्वायर। अब आपको पता है कि जो ए वेक्टर होता है बेटा, ए वेक्टर के तीन कंपोनेंट होते हैं, a x i cap plus a y j cap plus a z k cap, बोलो है ना। अब यदि आप इसका मॉड ले लोगे तो mod A is equal to A x square plus A y square plus a z square का अंडर रूट, मतलब ये जो लिखा हुआ है ये ध्यान से देखो क्या होगा, ए स्क्वायर ही तो होगा, तो कैंसिल होके कितना रिजल्ट करेगा? वन। आया ना समझ में? भाई ये क्या है, ए स्क्वायर ही तो है ऊपर, है कि नहीं है? क्योंकि जब आप मॉड ए निकालते थे तो मॉड ए क्या निकालते थे, अंडर रूट ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर। अब स्क्वायर कर दोगे तो ऐसा हो जाएगा। क्लियर है ना? एनी प्रॉब्लम? तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equal to one. Done. Subtraction of vector मैंने पढ़ा दिया कि कुछ नहीं होता है, जो ए माइनस बी होता है वो ए का बी की अपोजिट डायरेक्शन में एडिशन होता है, मतलब A minus B equal to A plus मतलब जो भी एडिशन है, है ना, सब्ट्रैक्शन नाम की कोई चीज नहीं है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब पढ़ते हैं multiplication of vector. Multiplication of vector by a real number, by a real number. जैसे मान लीजिए आपके पास कोई वेक्टर ए है, ये दिया है, अगर आप इसमें कर रहे हो two times of vector A, क्या कर रहे हो? Two times of vector A, तो डायरेक्शन तो अनचेंज रहेगी, बस इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा? डबल। तो यदि वेक्टर ए पाँच सेंटीमीटर का है तो टू ए कितने सेंटीमीटर का हो जाएगा? दस सेंटीमीटर का। कितने सेंटीमीटर का? तो मतलब वेक्टर का किसी स्केलर से या रियल नंबर से मल्टीप्लाई करने से उसका मैग्नीट्यूड चेंज हो जाता है। क्या हो जाता है?
Nine
मैग्नीट्यूड। डायरेक्शन वही रहती है, डायरेक्शन यही रहती है। यस, तो when a vector A is multiply by a real number n, then its magnitude becomes how many times? N times, है ना, but direction and unit remains unchange. Clear हो गया? बन जाएगा ना?
yes
हाँ। By a scalar, when a product A is, when a vector A is multiplied by a scalar, then the magnitude become, वही है, स्केलर कह लो या रियल नंबर कह लो, रियल नंबर जी स्केलर है, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। अब बेटा हम पढ़ते हैं आपको, हम पढ़ा रहे हैं आपको scalar product of two vector, मतलब दो वेक्टर का प्रोडक्ट, दो वेक्टर आपस में कैसे मल्टीप्लाई होते हैं उनके हम प्रोडक्ट को पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो हेडिंग डाल लीजिए product of vectors, vectors, product of vector. बेटा अगर आपके पास कोई वेक्टर है, दो वेक्टर हैं, एक वेक्टर है ए और एक वेक्टर है बी, दोनों वेक्टर के बीच में सपोज एंगल है थीटा, कितना एंगल है? थीटा। अब आप इनके दो प्रकार से प्रोडक्ट कर सकते हो। पहला, ऐसा प्रोडक्ट करो जिसमें आंसर जो है वेक्टर क्वांटिटी ना आए, स्केलर क्वांटिटी आए। क्या आए?
scalar
मतलब दो वेक्टर को आपने मल्टीप्लाई किया और ऐसा मल्टीप्लाई किया कि आंसर आया स्केलर। आंसर क्या आया?
scalar
ऐसे प्रोडक्ट में डॉट लगाते हैं और ऐसे प्रोडक्ट को बोलते हैं डॉट प्रोडक्ट,
dot product yes sir
और इसी का नाम है बेटा स्केलर प्रोडक्ट। क्या नाम है इसका?
scalar product
स्केलर प्रोडक्ट, क्योंकि इसमें जो आंसर आता है वो वेक्टर के साथ नहीं आता है, वो विदाउट ऑफ वेक्टर आता है, विदाउट ऑफ वेक्टर। और दूसरा जो प्रोडक्ट है जिसमें आप दो वेक्टर का मल्टीप्लाई करते हो, उसमें आंसर खुद एक वेक्टर क्वांटिटी आएगा, मतलब आंसर एक आएगा वेक्टर, क्या आएगा? Vector. This such a product is called cross product. क्या कहलाता है?
cross
क्रॉस प्रोडक्ट। इसमें आंसर स्केलर आएगा और इसमें आंसर क्या आएगा? वेक्टर आएगा। तो दो प्रकार के प्रोडक्ट डिजाइन किए गए हैं, एक में आंसर स्केलर आता है, that is called scalar product, और जिसमें आंसर वेक्टर आता है उसको हम क्या बोलते हैं? वेक्टर प्रोडक्ट, और इसी का दूसरा नाम है क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है ना। अब हम समझेंगे सबसे पहले कि स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है। स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है? यदि आपके पास दो वेक्टर हैं, वेक्टर ए और वेक्टर बी, तो इनका स्केलर प्रोडक्ट कह लो या डॉट प्रोडक्ट की डेफिनेशन होती है, याद कर लो बेटा फॉर्मूला। ए डॉट बी जो हुआ करता है वो होता है mod of A mod of B और यहाँ पे क्या कॉस थीटा, बस समझ गए ना। थीटा क्या इन दोनों के बीच का एंगल है, थीटा इन दोनों के बीच का एंगल है, तो vector A dot B cos of theta, ठीक है ना।
yes sir
यस, तो ये कहलाता आपका डॉट प्रोडक्ट।
Scalar और dot product two vector, the scalar product of two vector is equal to the product of their magnitude and cosine of the smaller angle between them. Cosine यानी कि कॉस, कोसाइन यानी कि cos. It is denoted by dot, it is denoted by dot. तो बेटा यहाँ पे आएगा ए डॉट बी, क्या आएगा? A dot B equal to mod A mod B cos theta. बोलो यस और नो। ये क्या है? मॉड ए, ये क्या है? मॉड बी, और ये क्या है? Cos theta. क्लियर हो गया? हाँ, तो यहाँ से इसका यूज हम थीटा एंगल निकालने के लिए भी कर सकते हैं कि cos theta is equal to A dot B upon mod A और मॉड बी। क्लियर हो गया? हाँ, तो मॉड ए मॉड बी से यूज भी कर सकते हैं। The scalar और dot product of two vector is scalar, सही बात है भाई, दो वेक्टर हैं आपके पास में, उनका डॉट प्रोडक्ट करोगे तो आंसर देखो क्या आएगा, पहला मॉड ए, तो ये इसमें डायरेक्शन थी, इसमें डायरेक्शन थी, बट मॉड ए में डायरेक्शन नहीं होती, मॉड बी में डायरेक्शन नहीं होती, और कॉस थीटा में भी डायरेक्शन नहीं होती।
नहीं। नहीं।
तो आंसर स्केलर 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 का मल्टीप्लाई क्या आएगा? स्केलर। क्लियर है?
Yes.
Now properties of scalar product, सबसे पहले प्रॉपर्टीज प्रोडक्ट की है कि स्केलर प्रोडक्ट कम्यूटेटिव होता है, मतलब ए डॉट बी कर लो या बी डॉट ए कर लो, बात बराबर है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना, क्योंकि mod A mod B cos theta और mod B mod A cos theta में कोई फर्क आने वाला नहीं है, बन जाएगा ना।
नहीं। Yes.
दूसरा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होता है। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या है बेटा? अगर A dot B plus C use कर रहे हो आप तो this is equal to A dot B plus A dot C. Clear हो गया, बन जाएगा ना। अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो उनका स्केलर प्रोडक्ट कितना होगा? जीरो, बिकॉज कॉस 90 आ जाएगा तो आंसर कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं तो उनका स्केलर प्रोडक्ट कितना होगा? उनका जस्ट मल्टीप्लाई मैग्नीट्यूड का A into B, because cos zero कितना हो गया? वन, कॉस जीरो कितना हो गया? वन, ठीक है ना। दूसरा scalar product of the vector with itself, खुद के साथ जो डॉट प्रोडक्ट होगा A dot A, A dot mod A mod A cos zero, क्योंकि खुद का खुद के साथ एंगल कितना होता है? जीरो, खुद का खुद के साथ angle Zero, mod A mod A कितना हो जाएगा?
Yes. Zero.
ए का स्क्वायर। समझ में आ गया? मतलब vector A dot vector A is equals to हो गया डिटर्मिनेंट ए का स्क्वायर। क्लियर ना? तो एक जबरदस्त थ्योरी यहाँ से बन सकती है। ए डॉट ए को क्या लिख सकते हो? वेक्टर ए का होल स्क्वायर, वेक्टर ए का होल स्क्वायर, उसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के क्या होता है? इक्वल। समझ में आया? मतलब किसी the square of any vector is equal to square of its magnitude, square of its, समझ में आया?
Magnitude.
Yes, that's yes, square of its magnitude बहुत काम की चीज है। मतलब किसी वेक्टर का स्क्वायर इसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के क्या होता है? इक्वल होता है। डन, लिख लीजिए कॉपी में, the square of a vector, square of a vector is equal to, is equal to, is equal to square of its magnitude.
ठीक है। हाँ, अब scalar product of orthogonal unit vector, orthogonal मतलब वही I cap J cap K cap. तो बता देता हूँ मैं, I dot I cap J dot J cap K dot K cap कितना होता है, वन, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि I dot I cap मतलब वेक्टर के मैग्नीट्यूड का क्या स्क्वायर, मैग्नीट्यूड कितना होता है वन, तो वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन, कितना हो जाएगा One.
One. One. One.
तो I dot I cap J dot J cap और के डॉट के कैप की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। क्लियर हो गया, Clear है ना।
Yes sir. Yes.
और दूसरा तरीका भी करने का है, I dot I cap को यदि डेफिनेशन से ओपन किया जाए, ए डॉट बी बराबर mod A mod B cos कितना जीरो, क्योंकि आई का आई के साथ एंगल कितना होगा जीरो, तो ये unit vector one into one into cos zero कितना वन, आंसर कितना आ गया One.
Zero. Zero. One.
But यदि आप डिफरेंट परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर का मल्टीप्लाई कर रहे हो, क्योंकि आप जानते हो कि एक्स एक्सिस में क्या होता है आई कैप और वाई एक्सिस में क्या होता है जे कैप, क्या होता है जे कैप, दोनों के बीच का एंगल कितने डिग्री है नाइन्टी डिग्री। तो यदि आपने मल्टीप्लाई कर दिया ए I dot J तो equal to mod A mod B cos कितने डिग्री नाइन्टी डिग्री, तो कॉस नाइन्टी डिग्री सब कुछ क्या हो जाएगा Zero.
Nine. Zero.
तो इसलिए आप चाहे I dot J करें, चाहे जे डॉट के करें, चाहे के डॉट I करें, आंसर कितना होता है, समझ में आया।
Zero. Yes.
<coughs> अब चलिए, अगर आपके पास कार्टेशियन फॉर्म में कोई वेक्टर है तो उसका प्रोडक्ट कैसे होगा ये देख लेते हैं। कार्टेशियन फॉर्म में कोई वेक्टर तो उसका प्रोडक्ट कैसे होगा, तो अगर आपके पास पहला वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर ये है, कार्टेशियन फॉर्म में आपको पता है I dot I कितना होता है वन, बाकी क्या हो जाते हैं जीरो।
One. Zero.
तो ए एक्स को किसके साथ मल्टीप्लाई करने का मौका मिलेगा, बी एक्स को, B x के साथ।
Yes.
फिर ए वाई को किसके साथ मौका मिलेगा, B Y के साथ, और ए जेड को किसके साथ, B Z के साथ, बाकी सब क्या हो जाएंगे जीरो।
B Y. B Z. Zero.
समझ में आ गया ना। तो दो वेक्टर अगर आपके पास लगातार हैं ए डॉट बी, तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट का मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो, क्या कर दो, Add कर दो।
Yes sir. Nine.
समझ में आ गया।
Yes.
A one A X B A X B X A Y B Y plus A Z B Z. Clear है बेटा।
Yes sir.
अब अगला प्रोडक्ट आता है बच्चों क्रॉस प्रोडक्ट, है ना। अब अगला प्रोडक्ट आता है क्रॉस प्रोडक्ट। क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है आइए देखते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट का मीनिंग क्या होता है। एक तो हमने बता दिया आपको वेक्टर डॉट प्रोडक्ट, अब क्रॉस प्रोडक्ट समझिए। जैसे आपके पास लिखा है A cross B, A cross B, इसका मतलब होता है ए को बी की तरफ घुमाओ, ए को बी की तरफ घुमाओ।
B.
देखिए ये वेक्टर ए है, ये क्या है वेक्टर ए, और ये क्या है वेक्टर बी। क्लियर है ना।
Yes.
तो मैंने ए को बी की तरफ घुमाया, ये देखो ए है इस तरफ और इस तरफ क्या बैठा है बी, तो ये मैंने ए को बी की तरफ घुमाया, बोलो हाँ।
B. Yes.
तो ए क्रॉस बी कहाँ जनरेट होगा, राइट हैंड अंगूठे की तरफ, कहाँ जनरेट होगा, हाँ ठीक है ना।
Right hand angle.
तो यहाँ की तरफ बेटा क्या जाएगा, दोनों प्लेन के परपेंडिकुलर। देखो ये ए बी का प्लेन है, बोलिए सोनो है ना, ए और बी का प्लेन, इसमें इधर पे ए है उधर पे क्या है बी है।
Yes. Yes sir.
अगर ए बी की तरफ घूम रहा है तो ए क्रॉस बी इधर की तरफ बढ़ेगा, बोलो आगे समझ में ना?
Yes sir.
ये ए क्रॉस बी की मूवमेंट होगी, मतलब दोनों के परपेंडिकुलर, दोनों दोनों ही वेक्टर के परपेंडिकुलर ए क्रॉस बी जाएगा। क्लियर है?
Yes sir.
अगर बी क्रॉस ए की बात करोगे तो बी क्रॉस ए मतलब ये बी है और इधर क्या है, ए है, तो बी को ए की तरफ जाएँगे, अंगूठा कहाँ जाएगा, नीचे, तो मतलब बी क्रॉस ए नीचे की तरफ आएगा।
Yes sir.
तो यदि मैं यहाँ पे बी क्रॉस ए आपको दिखाना चाहूँ तो बी क्रॉस ए को मैं क्या कहूँगा कि यहाँ बी क्रॉस ए नीचे की तरफ आएगा। बोलिए क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो एक है ए क्रॉस बी और एक है बी क्रॉस ए, तो मतलब ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए किस चीज़ को दिखाते हैं?
Yes.
ये रोटेशनल इफेक्ट वाले वेक्टर को दिखाते हैं। क्लियर हुआ?
Yes.
हाँ, यस। वेक्टर और cross product of two vector, the vector product of two vector is equal to the product of their magnitude and sign of the smaller angle between them, it is denoted by star, है ना। क्रॉस किससे डिनोट करते हैं? क्रॉस से। तो ये क्या कह रहा है? कह रहा है कि दो वेक्टर अगर आपके पास है, अगर आप उनका प्रोडक्ट कर रहे हैं तो बहुत ही सिंपल है। कैसे करना पड़ेगा? Mod of A mod of B और क्या, साइन ऑफ थीटा, ठीक है ना।
Yes.
तो ए, ए क्रॉस बी की डेफिनेशन में ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड इतना हो गया, बोले सुनो।
Yes.
अब ए क्रॉस बी क्या है? वेक्टर है ना, तो डायरेक्शन देनी पड़ेगी। तो इसकी डायरेक्शन क्या होती है? ए और बी दोनों के प्लेन के परपेंडिकुलर, दोनों के प्लेन के परपेंडिकुलर।
Perpendicular.
जैसे ए क्रॉस बी है मतलब ए को बी की तरफ आप घुमा रहे हो, ये ए है और ये क्या है, बी।
B.
तो ए और अगर ए को बी की तरफ जब आप घुमाओगे तो जो, जो रोटेशन जनरेट होगा वो कहाँ होगा? ऊपर की तरफ। क्या होगा?
ऊपर.
ऊपर की तरफ। समझ में आया?
Yes sir.
हाँ, तो ये ऊपर की तरफ जनरेट होगा। अब ऊपर की तरफ का नन्हा कदम होता है एन कैप। क्या होता है?
N cap.
N cap. तो दिशा बनाने के लिए यहाँ पर क्या डाल दिया? एन कैप। तो mod A mod B sine theta N cap, mod A mod B sine theta N cap. ये देखिए ए है, बी की तरफ घूम रहा है, तो ए और बी की तरफ घूमने पर जो डायरेक्शन है ए क्रॉस बी की वो कहाँ है? अपवर्ड। कहाँ है?
Upward.
अपवर्ड। तो A cross B equal to mod A mod B sine theta N cap, mod A mod B sine theta N cap, ठीक है ना। हाँ, क्या लिखा है? The direction of a unit vector can be obtained by right hand thumb rule. मैंने बताया ना अभी आपको।
Yes sir.
हाँ, जिस तरफ डायरेक्शन ए से बी की तरफ मुड़ेगी उनको आप मुड़ लो, और जिस तरफ थंब रिप्रेजेंट करेगा वो क्या होगी? ए क्रॉस बी की डायरेक्शन। ए क्रॉस,
B की direction.
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
मतलब ए क्रॉस बी की डायरेक्शन मतलब ए को बी की तरफ घूमना। Clear? The vector of cross product of two vector is also a vector. मतलब कि क्रॉस प्रोडक्ट दो वेक्टर का हमेशा क्या होता है? वेक्टर। और जबकि स्केलर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट क्या होता है? स्केलर। क्या होता है? स्केलर। समझ में आ गया?
Yes sir.
क्लियर है?
Yes sir.
चलिए क्रॉस प्रोडक्ट की डेफिनेशन। अभी आपने देखा कि ए अगर बी की तरफ घूमता है, ए अगर किसकी तरफ घूमता है तो बी की तरफ घूमता है, तो ए क्रॉस बी कहाँ जाता है? ऊपर।
Yes.
और बी क्रॉस ए कहाँ जाता है? नीचे। यस और नो? तो मतलब ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए आपस में दोनों इक्वल नहीं हो सकते। Rather A cross B equal to negative of B cross A, because A cross B और बी क्रॉस ए की डायरेक्शन सेम नहीं है, एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। क्लियर है? वेक्टर प्रोडक्ट इज डिस्ट्रीब्यूटिव, वही A cross B plus C equal to A cross B plus A cross C, ठीक है ना। अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं, दो वेक्टर क्या है, पैरेलल, तो अभी हमें मैंने क्या पढ़ा है आपको, वेक्टर ए क्रॉस बी क्या पढ़ा है, vector A cross B equal to mod of A mod of B sine of theta, दोनों पैरेलल हैं तो कितना, साइन जीरो, बोलो हाँ, इंटू कितना, एन कैप, और जीरो के साथ सब जीरो हो जाएगा, तो आंसर कितना आएगा, जीरो वेक्टर।
Parallel. Yes.
क्या आएगा, तो vector product of two parallel vector is zero vector, is zero vector.
Zero vector.
समझ में आया कि नहीं आया?
Yes.
हाँ, अगर कोई वेक्टर खुद के साथ अगर dot product, sorry cross product करेगा तो आंसर क्या आएगा, जीरो, क्योंकि साइन जीरो आ जाएगा, तो साइन जीरो की वजह से क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, बन जाएगा ना।
Yes sir.
नेक्स्ट, तो अगर खुद के साथ अगर आप क्रॉस प्रोडक्ट कर रहे हो तो आई क्रॉस आई करो, जे क्रॉस जे करो, के क्रॉस के करो, बोलो आंसर कितना आएगा, जीरो। बट यदि ऐसे कर रहे हो आई के जे की तरफ, तो इसके लिए एक डायग्राम बना लो, यहाँ पे लिखो आई, यहाँ पे लिखो जे और यहाँ पे लिखो के। अब रूल जानिए, अगर आई का जे से मल्टीप्लाई करोगे इधर से एंटी क्लॉकवाइज, तो आई क्रॉस जे क्या जनरेट करेगा, के। अगर जे क्रॉस के जनरेट करो क्या करेगा, आई, और के क्रॉस आई करोगे क्या है, जे। अदरवाइज यदि उल्टा चलते हो तो आंसर निगेटिव आएगा, क्या आएगा, निगेटिव।
Negative.
क्लियर है?
Yes.
<coughs> चलिए अब देखिए, अगर आपके पास में दो कंपोनेंट फॉर्म में वेक्टर है तो इनको किस मेथड से सॉल्व करते हैं, इनको हम सॉल्व करते हैं डिटर्मिनेंट मेथड से। किस मेथड से, डिटर्मिनेंट मेथड से। ये जो बॉक्स आपके सामने दिख रहा है ये कहलाता है डिटर्मिनेंट। तो दो वेक्टर आपके पास में है, एक, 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 एक है ए वेक्टर और दूसरा है बी वेक्टर। तो A cross B equal to है A X I cap plus A Y J K J plus A Z K cap, और वेक्टर बी कितना है, B X B Y B Z. तो कैसे सॉल्व करोगे बेटा, यहाँ पे लगाओगे डिटर्मिनेंट, यहाँ पे आई कैप जे कैप और के कैप। अब इसके बाद यहाँ पे वेक्टर ए के component A X A Y A Z और यहाँ पे वेक्टर बी का कंपोनेंट है B X B Y B Z. Clear है?
Yes sir.
अब देखिए कैसे सॉल्व करना है। ये देखिए, सबसे पहले आई कैप, आई कैप लोगे, हाँ है ना, आई कैप इसको छुपा लो, इसको छिपा लो, रोक लिया।
Yes.
A Y B Z minus B Y A Z, A Y B Z minus A Z B Y. Clear है?
Yes.
अगला है फिर माइनस जे कैप, क्या आएगा, माइनस जे कैप।
Minus
तो माइनस, क्योंकि पहला निशान प्लस, अगला निशान माइनस, फिर से क्या होगा, प्लस।
minus.
तो ये देखो माइनस ये लगाया है और जे ये लगा दिया है, ठीक है ना।
Yes sir.
अब क्या करोगे, ये रो को कॉलम को छोड़ लो, तो A X B Z minus B X A Z, ये देखो A X B Z minus B X A Z, ठीक है ना।
A Z. Yes.
लास्ट में के कैप को रोक लो, तो प्लस का के कैप, ठीक है ना, और फिर इसके बाद इधर से छोड़ लो, इधर से क्या हो जाएगा, A X B Y minus A Y B X. Clear है?
Yes.
बन जाएगा ना।
Yes.
डेफिनेशन ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट मैंने आपको बता दी कि अगर सी कोई वेक्टर है ए क्रॉस बी, मतलब ए को बी की तरफ घुमाने से क्या जनरेट होगा, सी वेक्टर।
C vector.
और बी क्रॉस ए का मतलब होता है बी को ए की तरफ घुमाओ, ठीक है ना। तो when C equal to A cross B, the direction of C is at right angle to the plane containing the vector A and vector B.
Yes.
The direction is determined by the right hand screw rule, okay, and right hand thumb rule.
Yes.
या तो स्क्रू रूल से निकाल लो या तो थंब रूल से निकाल लो, ठीक है ना। तो right hand screw rule and right hand thumb rule दोनों, थंब रूल तो आपने पढ़ा है क्लास टेंथ में।
Yes sir.
और राइट हैंड स्क्रू रूल क्या होता है बेटा, वो जो स्क्रू होता है, स्क्रू को यदि आप ऐसे घूमते हो, मतलब ए को बी की तरफ घुमाते हो, ए को बी की तरफ, ये देखो कुछ इस तरीके से इसको ऐसे मोड़ते हो तो स्क्रू कहाँ जाता है, ऊपर।
B. ऊपर।
और यदि बी को ए की तरफ घुमाओगे तो स्क्रू कहाँ जाएगा, नीचे।
नीचे।
So rotate a right handed screw from first vector toward the second vector. The direction which right hand screw moves gives a direction of vector C. मतलब जिस तरफ स्क्रू मूव करेगा वो होगी वेक्टर सी की direction. Why? Because C vector equal to A cross B, A cross, समझ में आ गया?
Yes sir.
C vector equal to A cross B. अगर आप इसी को कह दोगे B C vector equal to B cross A, B cross A, तो पूरी तस्वीर पलट जाएगी। बी का ए की तरफ घूमना मतलब ऐसे घूमेगा, ये सुनो, तो जब बी ऐसे घूमेगा, देखो ये बी है और ये क्या है, ए है, तो बी ऐसे घूमेगा ए की तरफ, तो कहाँ जाएगा अंगूठा, नीचे, ठीक है ना।
Yes sir. Yes sir.
या स्क्रू में देख लो कि जब आप स्क्रू में ऐसे ऐसे घुमाते हो तो स्क्रू कहाँ आता है, नीचे, कहाँ आता है, नीचे। तो ये राइट हैंड थंब रूल होगा। क्लियर है?
Yes sir.
हाँ, राइट हैंड थंब रूल में देखिए, राइट हैंड थंब रूल में curl the fingers of your right hand, right hand from A to B, अपनी फिंगर को ए से लेके बी में रैप करो और जिस तरफ अंगूठा एरेक्ट होगा, the direction of the erect thumb will point the direction of A cross B.
B.
समझ में आ गया?
Yes sir.
सो बच्चे ये हुआ यहाँ पे अपना वेक्टर फिनिश हो चुका है। वेक्टर की एक्सरसाइज अपन ने यहाँ पे पूरी फिनिश कर ली, ठीक है ना। अब चलिए करते हैं इसके क्वेश्चंस। बेटा बुक निकालो, मैथ्स के जो लाए साइंस फिजिक्स की, ये पूरा वेक्टर है, जितना पढ़ाया सारा वेक्टर है। ये देखो डेरिवेशन करा दिया ना, हाँ?
Yes.
अभी ये करोगे, इसको डेराइव करोगे, है ना, ये करोगे इसका special case, case number one, case number. Yuvraj मेरी रेड पेन ले गए बेटा?
नहीं।
हम्म, नहीं लेगा रेड पेन, गुड़िया ले गई लगता है।
नहीं।
पेन दे बेटा।
ब्लू से लिख रहा हूँ लेकिन।
ठीक है बेटा, कोई बात नहीं, इसको करो अभी। हाँ बेटा, पावर का फॉर्मूला होता है एफ डॉट वी। क्या होता है? एफ डॉट वी, मतलब जो पावर होता है वो फोर्स का और वेलोसिटी का क्या होता है?
B
डॉट प्रोडक्ट। क्या होता है?
dot S
समझ में आया? हाँ, और, अ, वर्क कितना होता है बेटा? Work is equal to force dot displacement, force dot, ये देखो W equal to F dot V, ठीक है ना।
S S
तो अभी फोर्स निकालने को आएगा, निकाल लेना
S
यहाँ से ये पूरे मिसलेनियस न्यूमेरिकल। चलो इतने करो, हैं, स्टार्ट करो, थोड़े से करो, फिर मैं आगे पढ़ाता हूँ।
S S.
लो शुरुआत से करो क्वेश्चन कुछ, फिर मैं पढ़ाता हूँ। देखा।